Hello friends, welcome in this English grammar class. और आज हम दिस और दैट के कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे कि क्या मात्र शाब्दिक अर्थ से हम इसका यूज कर सकते हैं। This, T H I S, this मतलब यह, T H A T that मतलब वह। तो क्या शाब्दिक अर्थ से ही हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं वाक्य में, किसी भी इंग्लिश सेंटेंस में? No, answer is no, never. Here is some rules for you guys. This हम कहाँ लगाएंगे, सेंटेंस में हम कहाँ लगाएंगे, आज वो मैं आपको इस क्लास में बताऊंगी, बाशर्ते कि आप वीडियो को लास्ट तक देखें। This for something, something means anything, living non living चीज कुछ भी, नियर यू आपके पास हो, आपके शरीर आपके बॉडी के आसपास हो। हेयर, दिस मतलब हेयर, यहाँ, यहाँ है, मेरे पास है, मेरे नज़दीक है, मेरे हाथ में है, वहां पर आप दिस लगाएंगे। दिस बुक मेरे पास है, दिस बुक। दिस बॉय मेरे पास खड़ी है, दिस गर्ल, दिस चाइल्ड मेरे पास है, दिस चाइल्ड मेरे हाथ में है, तो मैं कह सकती हूँ दिस पेन इज ब्लू या this child is so beautiful. कोई भी चीज जो मेरे नजदीक है, चाहे वो लिविंग है चाहे वो नॉन लिविंग है, आप यूज करें दिस, यह है। अब दैट की बात हो रही है, for something more distant there, this मतलब हेयर, दैट मतलब देयर, तो शोइंग डिस्टेंस। कोई भी चीज सजीव हो चाहे निर्जीव हो, वो हमसे दूरी पर है तो दैट, और अगर हमारे नजदीक है तो दिस। आई होप यहाँ तक फ्रेंड्स सब क्लियर हो गया होगा। नहीं हुआ है तो कमेंट बॉक्स में आप हमसे पूछ सकते हैं। Here is some example like this is a book, मेरे पास है, मैंने कह दिया दिस इज अ बुक। अगर दूर रखी होगी तो कहूंगी that, that book, that pen, that red pen, this is a pen, this is a book, this is a chair. और अगर दूर है तो that is a book, that pen, that's pen, that's chair. तो यहाँ पर बस इतनी सी बात आपने समझना है और आराम से दिस और दैट को यूज करना है। And here is the best example for you friends. अगर एक ही सेंटेंस में आपको दिस और दैट दोनों लगाना हो तब आप क्या करेंगे, क्या करेंगे आप? चलिए हम आपको बताते हैं। दैट्स माई बुक, वो जो किताब है ना वो दूर रखी है वो मेरी है, और दिस इज योर बुक, और ये जो मेरे हाथ में है, मेरे पास है, ये तुम्हारी है। वो किताब मेरी है, यह किताब तुम्हारी है। वो जो दूर रखी है वो मेरी है, वो जो पास रखी है वो तुम्हारी है, वो किताब मेरी है और ये किताब तुम्हारी है। क्लियर? दूर और पास दोनों का यूज आपने कर लिया। अब यहाँ एक और बात ऐड होती है, देखें, दैट्स योर बैट, वो तुम्हारा बल्ला है, इसका मतलब ये हुआ। और इसका क्या मतलब हुआ? दैट इज योर बैट, लेकिन हम इसे क्या कहते हैं? दैट्स योर बैट या दिस इज योर बैट।
That's मतलब that is. अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए और क्लियर हो जाएगा। That young boy is a player. वो जो दूर लड़का खड़ा है ना, वो एक खिलाड़ी है। That young boy is a player. और अगर मान ले वो मेरे पास खड़ा होगा तो मैं क्या कहूंगी? This young boy is a player. अब this work is very easy. अब मान लीजिए आई एम डूइंग समथिंग, या मेरे बराबर में कोई इंसान बैठा कुछ काम कर रहा है, तो क्या बोलेंगे हम? This work is very easy. यार बहुत बहुत आसान है, बहुत आसान है, ये काम बहुत आसान है। This work is very easy. अब चाहे वो मैं कर रहा हूँ या कोई दूसरा मेरे पास खड़ा कर रहा है, तो हम क्या कहेंगे? This work. अब अगर आपको कहना हो वो काम, भाई वो काम तो बहुत ही मुश्किल था, तब आप that use करेंगे। एग्जाम्पल देखें, वो नौकरी बहुत मुश्किल थी, वो नौकरी बहुत मुश्किल थी। वो नौकरी या वो घर या वो बिल्ली, कुछ भी अगर दूर है, आपके बॉडी से दूर है, तब we put that in the sentence. That job was very difficult. वो नौकरी बहुत मुश्किल थी। That job was very difficult. भाई वो तो बहुत ही डिफिकल्ट थी, ट्वेल्व आवर्स की ड्यूटी थी। तो इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। I hope कि आपको ये सब चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। नहीं हुई हैं तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। And I hope this video will help you. For more videos please subscribe, like and share. Thank you for watching us. और अब इजाज़त दीजिए।